इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Qutzal 1.5 टैबलेट का उपयोग स्किजोफ्रेनिया के इलाज में किया जाता है, यानी कि एक मानसिक रोग जिसमें व्यक्ति काल्पनिक विचार और व्यवहार विकसित करने लगता है। यह मस्तिष्क में एक रासायनिक मैसेंजर की क्रिया को अवरुद्ध करके काम करता है जो विचारों और मूड को प्रभावित करता है। Qutzal 1.5 टैबलेट का इस्तेमाल साइकोसिस, मेनिया, वयस्कों और बच्चों में व्यवहार संबंधी समस्याओं के इलाज के लिए भी किया जाता है। इसे खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। अच्छा होगा कि रोज एक ही समय पर इसे लें। इसे हर रोज एक ही समय पर लें क्योंकि यह शरीर में दवा का निरंतर स्तर बनाए रखने में मदद करता है। इस दवा को अपने डॉक्टर द्वारा निर्धारित खुराक और अवधि में ही लें और अगर आप कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो उसे जल्द ही ले लें। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा का सेवन अचानक बंद नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपके लक्षण और अधिक खराब हो सकते हैं। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में आवेश, अनिद्रा, दवाओं के साइड इफ़ेक्ट से मूवमेंट डिसऑर्डर, मांसपेशी में ऐंठन और सिर दर्द शामिल हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान कर रहे हैं या स्थिति अधिक खराब हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। वे साइड इफ़ेक्ट को कम करने के या उनकी रोकथाम करने के तरीके बता सकते हैं। यदि आप थायराइड या किडनी की समस्याओं, एपिलेप्सी, पार्किंसन की बीमारी, ग्लूकोमा या हृदय से जुड़ी किसी भी समस्या से पीड़ित हैं तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को इस बारे में सूचित करें। अगर आप शराब या किसी नींद वाली, खांसी और या एलर्जी की दवा के प्रभाव में हैं तो आपको यह दवा नहीं लेनी चाहिए। इस दवा से वजन भी बढ़ सकता है, इसलिए स्वस्थ संतुलित आहार खाएं, उच्च कैलोरी वाले खाद्य पदार्थ खाने से बचें और नियमित रूप से व्यायाम करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।